हेलो फ्रेंड्स वेलकम तो आर्जी क्लासिस आज इस वीडियो में हम लेकर आए हैं अंटचेबल एक नोवल है जो कि मुल्क राजानन्द के द्वारा लिखा गया है यह नोवल इंस्पायर हुआ है किस से उनकी आंट का एक एक स्पीरियंस था वेन शी हैड़ा मील जब उन्होंने खाना खाया था एक मुस्लिम मुमें के साथ और उनकी फैमली ने उनको आउटकास्ट कहकर ट्रीट किया क्योंकि उन्होंने एक मुस्लिम मुमें के साथ खाना खाया था यह दिखाता है एक दिन किसकी लाइफ का बाखा के लाइफ का यंगर स्वीपर एक यंग स्वीपर है जो वो अन्टचेबल है क्योंकि वो क्या काम करता है लैटरीन साफ करता है इसलिए उसको अन्टचेबल कहा जाता है इन्टाइर प्लोट जो पूरी स्टॉरी है वो एक सिंगल डे की है एक ही डे में कई सारी इंसिदेंटेंट्स होते हैं वो टॉलेट क्लीनिग नहीं चाहता है करना तो और वांट्स तूडू स्टूडू पढ़ना चाहता है and we are learned man और एक learned man एक विद्वान बनना जाता है लाखा इसा फादर और बाखा लाखा बाखा का फादर है who is a bit of antagonist in the novel novel में एक छोटा सा antagonist का पार्ट है उसका his profession is sweeper उसका profession क्या है? sweeper है वो भी sweeper है इसलिए वो अपने बेटे से भी वही काम कराता है the outcasts were not allowed to draw water from wells जो outcast है जो untouchable है उनको well से पानी लेना मना है enter temper, temper में enter करना मना है और basically touch anything basically किसी भी चीज़ को छूना मना है as it would make anything impure and corrupt क्योंकि इस से हर चीज़ impure हो जाएगी और corrupt हो जाएगी in the end of the novel novel के end में आनन प्रिजेंट्स त्री आंसर्स आनन थ्री आंसर्स प्रिजेंट करता है to the malpractice of untouchability untouchability की जो malpractice चल रही है चुआ चूत का जो भेद भाव चल रहा है उस पर वो थ्री आंसर्स प्रिजेंट करता है बाखा इन ओफर to accept Christianity बाखा को ओफर किया जाता है कि वो Christianity accept कर ले that has no caste system जिसमें कोई caste system नहीं है and so he will be no longer an outcast इसलिए फिर उसको outcast नहीं समझा जाएगा बट बाखा fears cleaning his religion लेकिन changing his religion लेकिन बाखा को डर है अपना religion अपना धर्म चेंज करने से सोहिनी is the sister of बाखा सोहिनी बाखा की sister है महात्मा गांधी comes to the village महात्मा गांधी इस बिलीज में आते हैं and educates everyone on untouchability और सभी को untouchability पर एक पार्ट सिखाते हैं in the concluding paragraph a person randomly comes into the scene and informs everyone जो concluding paragraph है इसका उसमें क्या होता है एक person आता है scene पर सामने and informs everyone वो सभी को inform करता है about a machine एक machine के बारे में perhaps toilet flush शायद वो toilet flush के बारे में inform कर रहे है that will clean fecal matter automatically जो कि fecal matter को automatically clean कर देता है बाखा thinks that this will be a solution to all his problems अब बाखा सोचता है कि ये जो machine है उसकी सारी problems का solution है क्योंकि अब इस machine के यूज से उसको toilet अब साफ नहीं करनी पड़े की तो ये short summary है untouchable की उसको अच्छे से पढ़ लीजेगा ध्यान से ओके तो इससी तरीके से हम literature से related videos अपने चैनल पर लेकर आते रहते हैं अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो प्लीज चैनल को subscribe कर लीजे और साथ में जो bell icon है उसे भी प्रेस कर दीजे ओके थैंक्यू और आपना इस